दोस्तों, हाल ही में संघ लोक सेवा आयोग यानी कि यूपीएससी ने 2023 सिविल सर्विस एग्जाम का रिजल्ट 16 अप्रैल को जारी किया है। इस परीक्षा में लखनऊ के आदित्य श्रीवास्तव ने टॉप किया है, वहीं दूसरे स्थान पर अनिमेश प्रधान है और तीसरे स्थान पर दोगुरु अनन्या रेड्डी। संघ लोक सेवा आयोग ने कुल 1017 कैंडिडेट्स का चयन किया है। सिलेक्शन के बाद ट्रेनिंग, कैडर और सर्विस को लेकर प्रक्रिया आगे बढ़ेगी। आपको बता दें कि इस परीक्षा में अभ्यर्थियों को तीन चरण में परीक्षा देनी होती है, जैसे कि प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू। इस तीनों चरण को पास करने के बाद ही आईएएस, आईपीएस समेत दूसरी सेवाओं के लिए चयन होता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इंटरव्यू पैनल कैसे बनता है? पैनल में शामिल लोग कौन होते हैं? इस पैनल के गठन की जिम्मेदारी किसकी होती है? अगर नहीं जानते तो आइए जानते हैं। दोस्तों, संघ लोक सेवा आयोग के इंटरव्यू बोर्ड में पाँच सदस्य होते हैं। अगर कोई उम्मीदवार हिंदी, तमिल, तेलुगु या किसी दूसरी भारतीय भाषा में साक्षात्कार देता है तो इंटरव्यू बोर्ड में पाँच सदस्यों के साथ एक व्यक्ति दुभाषिया के तौर पर भी मौजूद रहता है। उसका काम सिर्फ भाषा से जुड़ी समस्याओं को सुलझाना होता है। इंटरव्यू बोर्ड में एक अध्यक्ष और चार सदस्य होते हैं। बोर्ड का अध्यक्ष संघ लोक सेवा आयोग के सदस्य को ही बनाया जाता है। इंटरव्यू बोर्ड के अन्य चार सदस्यों में दो से तीन ब्यूरोक्रेट्स होते हैं। अमूमन संयुक्त सचिव या उनसे वरिष्ठ स्तर के अधिकारियों को इंटरव्यू बोर्ड में शामिल होने के लिए आमंत्रित किया जाता है। यूपीएससी इंटरव्यू बोर्ड में कम से कम एक सदस्य अकादमिक क्षेत्र से जुड़ा होता है। ज्यादातर बार ये किसी विश्वविद्यालय के उपकुलपति या प्रोफेसर स्तर के व्यक्ति होते हैं। आयोग की कोशिश रहती है कि इंटरव्यू लेने वाले पांच सदस्यों में कम से कम एक महिला भी हो। हालांकि यह अनिवार्य नियम नहीं है। इंटरव्यू पैनल के सदस्यों का चयन उनकी योग्यता, अनुभव और विशेषज्ञता के आधार पर किया जाता है। उनके पास विशिष्ट अनुभव होता है। वहीं पैनल गठित करते समय पूर्वाग्रह से मुक्त, समावेशी और न्यायसंगत मूल्यांकन वातावरण सुनिश्चित करने के लिए लिंग, धर्म व क्षेत्रीय प्रतिनिधित्व जैसी चीजों पर भी विचार किया जाता है। चलिए तो जानते हैं कि इंटरव्यू बोर्ड अध्यक्ष की जिम्मेदारी क्या होती है। दोस्तों, यूपीएससी इंटरव्यू की शुरुआत बोर्ड अध्यक्ष करते हैं। सामान्य तौर पर अध्यक्ष ही उम्मीदवार का परिचय बाकी चारों सदस्यों से कराते हैं। वही पैनल को उम्मीदवार के बायोडेटा की कुछ अहम बातें पढ़कर सुनाते हैं। इससे सभी सदस्यों को ये तय करने में आसानी हो जाती है कि उम्मीदवार से किस तरह के सवाल पूछने हैं। वहीं सभी सदस्यों के पास उम्मीदवार की ओर से मुख्य परीक्षा के फॉर्म में दी गई जानकारियों का रिकॉर्ड होता है। वे इसके आधार पर भी उम्मीदवार से कोई भी सवाल पूछ सकते हैं। बोर्ड अध्यक्ष शुरुआत में बायोडेटा से जुड़े बुनियादी सवाल पूछते हैं। उनका पहला दायित्व उम्मीदवार का तनाव कम करके सहज स्थिति में लाना होता है। इसके बाद वह सदस्यों से सवाल पूछने को कहते हैं। आइए तो जानते हैं कि यूपीएससी के अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है। दोस्तों, यूपीएससी इंटरव्यू बोर्ड सामाजिक गुणों, वर्तमान मामलों के ज्ञान और बौद्धिक क्षमताओं जैसे क्षेत्रों में उम्मीदवारों का मूल्यांकन करता है। बता दें कि यूपीएससी इंटरव्यू 275 अंक का होता है। आखिर में बोर्ड सार्वजनिक सेवा के लिए उम्मीदवार की उपयुक्तता तय करते हैं। अनुच्छेद 316 में यूपीएससी इंटरव्यू पैनल के सदस्यों की नियुक्ति और कार्यकाल के लिए प्रावधान किया गया है।
देश के राष्ट्रपति संघ और संयुक्त आयोगों के लिए लोक सेवा आयोगों के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति करते हैं। वहीं राज्य के राज्यपाल राज्य आयोगों के लिए सदस्यों की नियुक्ति करते हैं। आयोग के लगभग आधे सदस्यों के पास केंद्र या राज्य सरकार में कम से कम 10 साल का अनुभव होना चाहिए। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आयोग के सदस्यों का कार्यकाल नियुक्ति से छह तक का होता है। संघ लोक सेवा आयोग के लिए आयु सीमा पैंसठ वर्ष और राज्य या संयुक्त लोक सेवा आयोग के लिए बासठ वर्ष है। कार्यकाल समाप्त होने के बाद सदस्यों को उसी पद पर दोबारा नियुक्त नहीं किया जा सकता। जब इंटरव्यू बोर्ड अध्यक्ष अनुपस्थित होता है या स्थायी रूप से अपने कर्तव्यों का पालन करने में असमर्थ होता है, तो राष्ट्रपति या राज्य के राज्यपाल की ओर से नियुक्त एक अन्य आयोग सदस्य उनकी जिम्मेदारी लेता है। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें ताकि आप लोगों को इस तरह की वीडियो मिलती रहे।